हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही channel S M I I पे। और इस चैनल में हम आपके लिए लेटेस्ट investment ideas लेके आते रहते हैं और आपको नए नए स्टॉक्स में निवेश की राय भी देते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं KEC INTERNATIONAL LIMITED की। इस कंपनी में आज 0.42% की तेज़ी देखी गई है और ये जो स्टॉक है 462.05 रुपीज़ पे क्लोज हुआ है। अब आने वाले टाइम में इसके क्या टारगेट रह सकते हैं वो हम आज के वीडियो के माध्यम से जानेंगे और इसके सपोर्ट लेवल क्या हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे, रेजिस्टेंस लेवल भी जानेंगे और इस कंपनी के सारे FUNDAMENTALS एक एक करके डिस्कस करेंगे। आप अंत तक हमारे वीडियो के साथ बने रहिएगा। सबसे पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, यदि आप हमारे चैनल पे नए हो तो फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। आपको यदि हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन भी प्रेस कर दीजिएगा और इस वीडियो को आप अपने फैमिली मेम्बर्स एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले KEC INTERNATIONAL की स्टॉक प्राइस का ANALYSIS कर लेते हैं। तो एक दिन में क्लियरली इसमें तेज़ी देखने को मिल रही है और ये जो स्टॉक है 461 पे ओपन हुआ था और इसका हाई जो लगा था दैट वाज एट 471। लो देखें तो वो भी 461 का ही निकल कर आ रहा था। That is the opening price of this stock. Market cap देखें तो आप देख सकते हो 11,9800 का इसका जो है, अ, मार्केट कैप निकल कर आ रहा है। PE ratio is 22.49 and dividend yield is 0.87%। तो अब हम इस स्टॉक की 5 दिन की प्राइस का ANALYSIS कर लेते हैं। तो 5 दिन में इस स्टॉक में आप देख सकते हो 1.35% की तेज़ी है। पहले इसमें अप ट्रेंड आया था, इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है वो 480 का निकल कर आ रहा है, यहाँ से इसमें करेक्शन हुई थी। अब इसका जो सपोर्ट लेवल निकल कर आ रहा है दैट इज़ अराउंड 462। अब ये जो स्टॉक है ये पॉजिटिव ट्रेंड में दिख रहा है। यदि इसकी लास्ट 1 मंथ की परफॉर्मेंस देखें तो यहाँ पर नियरली 6% के अराउंड रिटर्न्स आपको देखने को मिल जाएंगे और इसका जो ट्रेंड है बहुत ही पॉजिटिव एंड बहुत ही लीनियर देखने को मिल रहा है। इसका लोअर सपोर्ट लेवल ढूंढे तो वो 420 के अराउंड निकल कर आ रहा है, लेकिन अब इस स्टॉक में बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड आपको देखने को मिल रहा है क्योंकि इस कंपनी के जो टॉप्स हैं वो कंटिन्यूसली इंक्रीज होते जा रहे हैं, असेंडिंग ऑर्डर शो कर रहे हैं। तो आजकल इसका बहुत ही बुलिश पैटर्न देखने को मिल रहा है। 6 मंथ की पैटर्न देखें तो यहाँ पे 11.12% के रिटर्न्स देखने को मिल जाएंगे। पहले इसमें वॉलेटिलिटी थी, वी शेप रिकवरी भी आपको देखने को मिल जाएगी कंटिन्यूसली। <clears throat> इसका जो लोएस्ट सपोर्ट लेवल निकल कर आ रहा है दैट इज़ अराउंड 375। उसके बाद इस स्टॉक में बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड आपको देखने को मिल रहा है और इसका जो चार्ट है बहुत ही पॉजिटिव जो है ट्रेंड शो कर रहा है। आप यदि इसका लॉन्ग टर्म का डाटा देखें, 1 ईयर का डाटा देखें तो यहाँ पे 41.17% के रिटर्न्स है। तो ऐसा नहीं है कि इसके लीनियर रिटर्न्स हैं, इसमें अप्स एंड डाउन देखने को मिलते रहेंगे और ओवरऑल इसकी जो ग्रोथ है बहुत ही पॉजिटिव, बहुत ही लीनियर देखने को मिल रही है।
यदि इसका फाइव ईयर का डाटा देखें तो यहाँ पे 271 परसेंट के मल्टी बैगर रिटर्न्स देखने को मिल जाएँगे। ऐसा नहीं है कि इसने लीनियरली ऐसे रिटर्न्स बना के दिए हुए हैं। इसमें भी आपको पहले अप ट्रेंड आया था, फिर डाउन ट्रेंड देखने को मिल जाएगा। फिर इसमें 2020 में लोएस्ट लेवल लगाया था इसने अप्रैल 2020 में। उसके बाद इस स्टॉक में कंटिन्यूसली पॉजिटिव ट्रेंड ही दिख रहा है। ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। अब ये जो स्टॉक है कंटिन्यूसली पॉजिटिव डायरेक्शन में मूव करता जा रहा है, क्योंकि जैसे आपको पता है हमारे देश में अब बुल रन चल रहा है, STOCK MARKET चल रही है, इसलिए स्टॉक्स में भी अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स में भी आपको अच्छी तेज़ी देखने को मिल जाएगी। आप यदि इसका ऑल टाइम डाटा देखें तो यहाँ पे 447 परसेंट के अराउंड रिटर्न्स देखने को मिल जाएँगे। क्लियरली लॉन्ग रन में इसने बहुत ही बढ़िया रिटर्न्स जो है अपने इन्वेस्टर्स को बना के दिए हुए हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं। अब इस कंपनी के थोड़े टारगेट भी चेक कर लेते हैं। तो जो KEC INTERNATIONAL है इसके नए टारगेट निकल कर आ रहे हैं and they are given by the HDFC Securities. HDFC Securities has a buy call on the KEC International with a target price of rupees five hundred and fifty six. तो पाँच सौ छप्पन के इसके जो टारगेट निकल कर आ रहे हैं that is for the next one year. तो नेक्स्ट एक साल के लिए इस स्टॉक में आपको बहुत ही पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिल सकता है, ऐसा कहना है HDFC Securities का। तो आइए अब इस कंपनी के थोड़े डिटेल चेक कर लेते हैं। तो ये जो कंपनी है this was started in the year 2005। तो ये एक मिड कैप कंपनी है। इसका मार्केट कैप देखें तो that is nearly 11,950 crore and this company is operating in the power sector. तो ये जो कंपनी है मेनली पावर सेक्टर में काम करती है। इसके जो की प्रोडक्ट्स हैं, रेवेन्यू सेगमेंट्स हैं, that includes income from the engineering construction contracts, cables, towers, constructurals, scrap, sale of services, other operating revenue and the for the year ending thirty first March two thousand twenty one. तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो कंपनी है कॉन्ट्रैक्ट कंस्ट्रक्शन का काम भी करती है, टावर, स्ट्रक्चर्स, केबल्स भी बनाती है, तो बहुत ही डिवर्सिफाइड काम करती है। मेनली जो इसका बिजनेस है that is in the power sector. तो आइए अब हम इस कंपनी के लेटेस्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स जान लेते हैं। For the quarter ending on the thirty six two thousand twenty one इस कंपनी की जो कंसोलिडेटेड टोटल इनकम थी that was rupees twenty five hundred forty one crore. Last quarter में देखें तो इस कंपनी की इनकम forty three hundred seventy two crore निकल कर आ रही है। तो यहाँ पे forty one point eighty eight percent की रिडक्शन देखने को मिल रही है on a quarter on quarter basis. पर यदि लास्ट ईयर सेम क्वार्टर का रिजल्ट चेक करें तो इसमें जो उसकी इनकम थी that was only rupees twenty two hundred thirteen crore. तो यहाँ पे इस कंपनी की इनकम में 14.82% का जंप आपको देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हो इसके जो नंबर्स हैं बहुत ही मिक्स निकल कर आ रहे हैं। इस कंपनी का यदि net profit after tax check करें तो that was rupees forty six point fourteen crore in the latest quarter. तो लेटेस्ट क्वार्टर में इस कंपनी ने बहुत ही अच्छा मुनाफा बनाया हुआ है, तो बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आप यदि इस कंपनी की लेटेस्ट होल्डिंग चेक करें तो आप देख सकते हो जो प्रमोटर्स हैं उनका 51.82 परसेंट का स्टेक है as on June 30 2021 and जो एफ़ I है उनका स्टेक 11.06 परसेंट है एंड डी का स्टेक जो है वो 26.52 परसेंट है and rest is with the public. तो बहुत ही मिक्स शेयर होल्डिंग पैटर्न हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब हम इस कंपनी के थोड़े फाइनेंशियल ग्रोथ के पैटर्न चेक करेंगे कि इस कंपनी की जो ग्रोथ है लॉन्ग टर्म में किस तरह की हो रही है, क्योंकि किसी भी स्टॉक की जो प्राइस होती है that is directly linked with the financial growth of that company. जैसे ही किसी कंपनी का बिजनेस एक्सपेंड होता है उस कंपनी की फाइनेंशियल ग्रोथ होती है, उसका रेवेन्यू भी बढ़ता है, उसकी प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ती है, मार्जिन भी इंप्रूव होती हैं, तो उस कंपनी में भी आपको तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहले इसका प्राइस का ANALYSIS कर लेते हैं। तो वन वीक से लेकर थ्री ईयर का डाटा आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है। तो आप देख सकते हो बहुत ही कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस इस स्टॉक में निकल कर आ रही है। जैसे जैसे ही आपका टाइम पीरियड ऑफ होल्डिंग बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे आपके जो रिटर्न्स हैं वो भी कंटिन्यूसली इंक्रीज होते जा रहे हैं। वन वीक में three point twenty six percent returns है, वन मंथ में five point thirty three percent है, थ्री मंथ में टेन पॉइंट सेवेंटी नाइन परसेंट है, ईयर टिल डेट में ट्वेंटी सेवन परसेंट के नियर रिटर्न्स है, वन ईयर में thirty six percent and three year में seventy one point fifty eight percent returns आपको देखने को मिल रहे हैं। कोई मल्टी बैगर रिटर्न्स भी नहीं है, लेकिन जो रिटर्न्स हैं they are quite consistent and they are continuously increasing with time. अब यदि इसके वॉल्यूम का डाटा देखें तो कल के दिन इस स्टॉक में 27.95 परसेंट की डिलीवरी निकल कर आ रही है। वन वीक का एवरेज डाटा देखें तो 45 परसेंट की डिलीवरी है। वन मंथ का एवरेज डाटा देखें तो 40.05 परसेंट की डिलीवरी निकल कर आ रही है। तो ये भी पॉजिटिव डाटा ही देखने को मिल रहा है। यदि एक इसकी LATEST NEWS चेक करें तो KEC INTERNATIONAL SHARE price gains four percent on orders worth rupees eleven hundred fifty seven crore. तो इस कंपनी को नए नए ऑर्डर्स भी मिल रहे हैं and hundred percent Moneycontrol users are recommending buy on this stock. तो आप देख सकते हो पब्लिक इस स्टॉक पे बहुत ही पॉजिटिव है, बहुत ही बुलिश है। तो आइए अब हम इस कंपनी की फाइनेंशियल ग्रोथ चेक कर लेते हैं। पहले इसका लॉन्ग टर्म का डाटा चेक कर लेते हैं। तो लास्ट फाइव ईयर का डाटा आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है, 2017 से लेके 21 तक का डाटा है for the revenue of the company. तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस कंपनी की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंटिन्यूस ग्रोथ देखने को मिल रही है। 17 में इसका जो रेवेन्यू था that was eight five eight four crore and 21 में इसका रेवेन्यू बढ़ के 13,114 करोड़ हो गया है। बहुत ही पॉजिटिव ग्रोथ यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है, continuous year on year basis पे ग्रोथ देखने को मिल रही है। अब हम इस कंपनी के नेट प्रॉफिट का डाटा चेक करेंगे तो यहाँ पे भी आपको पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिल रही है। 17 में इसका जो नेट प्रॉफिट था दैट वाज 304 करोड़ और 21 में ये बढ़ के 552 करोड़ हो गया है। बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव ग्रोथ यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है।
यदि इसका क्वार्टरली डाटा देखें तो यहाँ पे भी आपको जो है पॉजिटिव अप ट्रेंड ही देखने को मिल रहा है। लेकिन जैसे कि आपको पता है हमारे देश में कोविड पेंडेमिक भी आया था, तो जून ट्वेंटी में कोविड पेंडेमिक का भी इफेक्ट जून ट्वेंटी वन में देखने को मिल रहा है और इस कंपनी का जो रेवेन्यू है वहाँ पे डाउन गया था, लेकिन overall year on year basis पे इस कंपनी का जो रेवेन्यू है वो बढ़ गया है from twenty two hundred six crore to twenty five hundred forty crore. Otherwise इसकी जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है, जो फाइनेंशियल ग्रोथ है, बहुत ही पॉजिटिव है। तो नेट प्रॉफिट का डाटा भी सेम पैटर्न शो कर रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म की इसकी ग्रोथ हिस्ट्री बहुत ही पॉजिटिव, बहुत ही इंटैक्ट निकल कर आ रही है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न जैसे हमने पहले आपको बताया रहा, बहुत ही मिक्स देखने को मिल रहा है। अब हम इस कंपनी में जो शेयर होल्डिंग का डिटेल चेक करेंगे, इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग चेक करेंगे। जो म्यूचुअल फंड स्कीम्स है उनके नंबर सेम है 24, लेकिन उनकी होल्डिंग बढ़ के 21.01% हो गई है in the June 21 quarter. F I Is का डाटा देखें तो नंबर रिड्यूस हो गए हैं, लेकिन उनकी होल्डिंग जो है वो बढ़ के 11.06% हो गई है। ये भी पॉजिटिव ट्रेंड यहाँ पे इंडिकेट हो रहा है और बहुत ही बढ़िया डाटा देखने को मिल रहा है। अब यदि इस कंपनी की कंपैरिजन करें विद डिफरेंट पीयर्स तो इसके प्राइस टू बुक रेशियो जो है वो 3.55 है, R O E percent sixteen point forty five percent है, one year performance is thirty six percent nearly. तो आप देख सकते हो debt to equity ratio is also low. Net profit is highest in industry and net sales is also highest in the industry. तो ये अपने फील्ड की बेस्ट कंपनी निकल कर आ रही है, लार्ज कंपनी निकल कर आ रही है, बहुत ही अच्छी कंपनी निकल कर आ रही है। इसके फाइनेंशियल्स बहुत ही पॉजिटिव हैं and technicals are also looking very very bullish. तो इसलिए आप इस स्टॉक में अपनी पोजीशन बना सकते हो। पहला टारगेट हमने बता दिया है, उसके अकॉर्डिंगली आप इसमें पोजीशन बना सकते हो फॉर द वन ईयर। लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए ये जो स्टॉक है मल्टी बैगर स्टॉक भी आपको देखने को मिल सकता है।